लगातार बढ़ रहा है तापमान, कहीं तापमान पहुंचा 40 पार तो कहीं 45 का कांटा छू रहा है तापमान। कितने तापमान पर धरती पर रहना हो जाएगा दूभर, कितने तापमान को मनुष्य का शरीर कर सकता है बर्दाश्त, हमारे साथ समझिए इस खबर से जुड़ी हर खास बात। इस समय भारत के तमाम हिस्सों में गर्मी का भारी प्रकोप देखने को मिल रहा है। कहीं पर तापमान 40 से पार पहुंच चुका है तो कहीं पर 42 के पार, तो वहीं कुछ इलाके ऐसे भी हैं जहां पर तापमान 45 डिग्री सेल्सियस के कांटे को छू रहा है, यानी कि भयंकर गर्मी। ऐसा कहा जा रहा है कि आने वाले समय में ये गर्मी और बढ़ेगी, यानी गर्मी का प्रकोप और फैल सकता है। तो वहीं इस बीच कुछ जानकार ये भी कहते हैं कि यदि गर्मी यूं ही बढ़ती रही तो एक दिन ऐसा आएगा कि जब सब कुछ जलकर स्वाहा हो जाएगा। आज हम आपको इसी के बारे में पूरी खबर बताने जा रहे हैं, जिसमें हम आपको समझाएंगे कि आखिरकार गर्मी का कितना प्रकोप मानव तन सह सकता है और कितना नहीं, और धरती का तापमान कितना और बढ़ जाए कि धरती जलकर स्वाहा हो जाएगी। आज हम आपको इन्हीं सब बिंदुओं से रूबरू कराएंगे जो आपके लिए जानना और समझना बेहद जरूरी है। दरअसल भारत के तमाम हिस्सों में अप्रैल के प्रारंभ से ही गर्मी का महाप्रकोप देखने को मिल रहा है। समय बढ़ने के साथ गर्मी अपना तापमान भी बढ़ाती जा रही है। इसी का परिणाम है कि अब घर से बाहर निकलना दूभर हो गया है। जानकार बताते हैं कि ज्यादा तापमान हमारे शरीर और स्वास्थ्य दोनों के लिए नुकसानदायक होता है। कुछ लोगों के लिए तो ज्यादा तापमान घातक भी साबित हो जाता है। जो लोग भीषण गर्मी बर्दाश्त नहीं कर पाते और इस गर्मी के कारण उनकी मौत तक हो जाती है। हालांकि ज्यादातर लोगों का शरीर भीषण गर्मी और हाड़ कपाती सर्दी दोनों को झेलने में सक्षम होता है। गर्मियों में देश के कई हिस्सों में तापमान पचास डिग्री सेल्सियस या इससे भी ऊपर पहुंच जाया करता है। ऐसे में आपके दिमाग में भी ये सवाल जरूर उठा होगा कि आखिरकार इतनी गर्मी में इंसान जिंदा कैसे रह पाता है, किस तापमान पर इंसान के लिए संकट की स्थिति बन सकती है। इसको लेकर वैज्ञानिकों का कहना है कि इंसान शरीर का सामान्य तापमान अंठानवे दशमलव छह डिग्री फ़ारेनहाइट होता है। ये आपके आसपास के वातावरण यानी बाहरी तापमान के सैंतीस डिग्री सेल्सियस के बराबर हुआ करता है। इसको लेकर विज्ञान के मुताबिक इंसान ज्यादा से ज्यादा तापमान बयालीस दशमलव तीन डिग्री सेल्सियस में आसानी से रह लेता है। जैसा कि इंसान गर्म रक्त वाला स्तनधारी जीव है, इंसान एक खास तंत्र होम्योस्टेसिस से संरक्षित रहता है। इस प्रक्रिया के जरिए इंसानी दिमाग हाइपोथैलेमस से शरीर के तापमान को जिंदा रहने की सीमा में बनाए रखने के लिए ऑटो कंट्रोल्ड होता है। तो वहीं इसको लेकर लंदन स्कूल ऑफ हाइजीन की एक रिपोर्ट बताती है कि ब्रिटेन में दो हज़ार पचास तक गर्मी से होने वाली मौतों में दो सौ सत्तावन फीसदी की वृद्धि देखने को मिलेगी। जैसा कि विज्ञान के अनुसार इंसानी शरीर पैंतीस से सैंतीस डिग्री तक का तापमान बिना किसी परेशानी के सह लेता है। जब तापमान चालीस डिग्री से ज्यादा होने लगता है तो लोगों को परेशानी का सामना करना पड़ता है। तो वहीं इसको लेकर बीते दिनों हुए रिसर्च के मुताबिक इंसानों के लिए पचास डिग्री का अधिकतम तापमान बर्दाश्त करना मुश्किल होता है। इससे ज्यादा तापमान जिंदगी का जोखिम पैदा कर देता है, यानी मनुष्य का बीमार होना शुरू हो जाता है। अब ऐसे में आप ये भी समझ लीजिए कि मानव शरीर ज्यादा तापमान कैसे बर्दाश्त करेगा। जैसा कि हम इंसानों की रक्तवाहिकाओं में फैलाव, शरीर से पसीना निकलने, मुंह से सांस लेने, ताजी हवा के लिए खुली जगहों पर जाने से ऊर्जा मिला करती है। उसी ऊर्जा से हाइपोथैलेमस इंसानी शरीर के तापमान को नियंत्रित करता रहता है। इसलिए इंसान तापमान के ज्यादा होने पर भी उसे बर्दाश्त कर जिंदा रह लेते हैं। हालांकि जिन जगहों पर मौसम एक समान नहीं रहता, उन जगहों पर पैंतालीस डिग्री सेल्सियस से ज्यादा इंसानों के लिए तापमान खतरनाक साबित हो जाता है। फिलहाल आप धरती के बढ़ते तापमान को लेकर क्या कहना चाहते हैं, इसको लेकर आप अपनी राय हमारे साथ कमेंट बॉक्स में लिखकर साझा कर सकते हैं। Bureau report, PDN news.